हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल Sudhir Tutorials में। दोस्तों, आज हम सभी बाल मनोविज्ञान का बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक जो कि है पुस्तक एवं लेखक, यानी कि जो बाल मनोविज्ञान में रचनाएं की गई हैं किनके द्वारा की गई हैं, यहाँ से हर बार यूपी टेट में दो नंबर के क्वेश्चन आते हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये है, और यहाँ से नंबर आप पा सकते हैं अगर आप ध्यान से थोड़ा ध्यान देंगे अगर इस पर, तो यहाँ से आपको नंबर पूरे में पूरे मिलेंगे। चलिए देखते हैं पुस्तक एवं उसके लेखक। तो पहला जो पुस्तक दिया गया है वो है प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी। पुस्तक का नाम है प्रिंसिपल ऑफ साइकोलॉजी और इसके लेखक कौन है? तो विलियम जेम्स हैं। कौन है? William James. दूसरी पुस्तक है आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी। पुस्तक का नाम है आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी और इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो मैकडूगल ने लिखा है। और मैकडूगल किसके लिए सम जाने जाते हैं? तो मैकडूगल आपको पता होगा संवेगात्मक विकास के लिए जाने जाते हैं मैकडूगल। इन्होंने संवेग को बताया था कि संवेगों की कुल संख्या कितनी होती है? चौदह होती है। ये मैकडूगल ने बताया है। और इनकी पुस्तक का क्या नाम है? तो आउटलाइन ऑफ साइकोलॉजी पुस्तक का नाम है। अगला क्वेश्चन है, अगला जो पुस्तक है वो है साइकोलॉजी is a बिहेवियरिएट और ये पुस्तक है जे बी वाटसन की। किसकी पुस्तक है? तो वाटसन की पुस्तक है। और वाटसन ने कहा था कि आप हमें बालक दे दो, मैं उसे जैसा चाहूँगा वैसा बना दूंगा। ये वाटसन के ही कथन है। तो वाटसन की पुस्तक का क्या नाम है? तो साइकोलॉजी is a बिहेवियरिट, ये पुस्तक है जे बी वाटसन की। अगली पुस्तक का नाम है स्कूल और समाज। पुस्तक का नाम है स्कूल और समाज। ये इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं जॉन डीवी। कौन है इसके लेखक? तो जॉन डीवी। स्कूल और समाज के लेखक जॉन डीवी हैं। अगली पुस्तक का नाम है प्लेवे। पुस्तक का नाम है प्लेवे और इसके लेखक हैं एच सी कुक। प्लेवे पुस्तक के लेखक कौन है? H V Cook. और ये किसके लिए जाने थे? तो बालकों के विकास से संबंधित ये हैं एच सी कुक। आगे अगला देखते हैं हम लोग। अगली पुस्तक जो है वो है शिक्षा मनोविज्ञान। पुस्तक का नाम है शिक्षा मनोविज्ञान और इसकी लेखक कौन है? तो थार्नडाइक है। और थार्नडाइक ने आपको पता होगा तीन मुख्य नियम दिए और पांच गौण नियम दिए थे। इसके लिए थार्नडाइक को जाना जाता है। जिसमें कौन-कौन से मुख्य नियम हैं तो आपको पता होना चाहिए, तत्परता का नियम, प्रभाव का नियम और अभ्यास का नियम। ये थार्नडाइक के मुख्य तीन नियम हैं। तो थार्नडाइक ने तीन मुख्य नियम और पांच गौण नियम दिए थे। और इनकी पुस्तक का क्या नाम है? तो शिक्षा मनोविज्ञान। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
अगली जो पुस्तक है वो है एडोलसेंस। एडोलसेंस पुस्तक किसने लिखा है? तो स्टेनले हॉल ने लिखा है। किसने लिखा है? स्टेनले हॉल ने लिखा है एडोलसेंस नामक पुस्तक को। और स्टेनले हॉल ही ने कहा है किशोरावस्था को तूफान एवं संघर्ष की अवस्था। किसने कहा है किशोरावस्था को? तो स्टेनले हॉल ही, हॉल ने ही कहा है। और क्वेश्चन यहाँ से ये भी बन सकता है, एडोलसेंस किस शब्द से बना है? तो एडो, एडोलसियर शब्द से एडोलसेंस शब्द बना है। तो एडोलसेंस जो पुस्तक है उसके लेखक कौन है? तो स्टेनले हॉल हैं। चलिए अगली पुस्तक देखते हैं, how we think. पुस्तक का नाम है how we think और ये भी पुस्तक किसकी है? तो ये भी पुस्तक जॉन डेवी की है। किसकी है? जॉन डेवी की पुस्तक है how we think. चलिए आगे बढ़ते हैं, चाइल्डहुड एंड सोसाइटी ये पुस्तक किसकी है? तो ये पुस्तक है एरिक्सन की। किसकी पुस्तक है? एरिक्सन की पुस्तक है चाइल्डहुड एंड सोसाइटी जो पुस्तक है वो किसकी पुस्तक है? तो एरिक्सन की पुस्तक है। अगला चलते हैं, देखते हैं जनरल साइकोलॉजी। जनरल साइकोलॉजी नामक पुस्तक किसकी है? तो गिलफोर्ड की है। किसकी है पुस्तक जनरल साइकोलॉजी? तो ये पुस्तक जो है वो गिलफोर्ड की है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं अगली पुस्तक माइंड ऑफ चाइल्ड। पुस्तक का नाम है माइंड ऑफ चाइल्ड और ये पुस्तक किसने लिखा है? तो प्रेयर ने लिखा है। किसने लिखा? प्रेयर ने पुस्तक लिखा है माइंड ऑफ चाइल्ड। नेक्स्ट पुस्तक जो है वह है थ्योरीज ऑफ लर्निंग। पुस्तक का नाम है थ्योरीज ऑफ लर्निंग और ये पुस्तक हिलगार्ड की पुस्तक है। हिलगार्ड ने इस पुस्तक को लिखा है जिसका नाम है थ्योरीज ऑफ लर्निंग। अगली पुस्तक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, द साइकोलॉजी ऑफ इंटेलिजेंस. पुस्तक का नाम है द साइकोलॉजी ऑफ इंटेलिजेंस और इसके लेखक कौन है? जीन पियाजे। कौन है? जीन पियाजे, जो कि संज्ञानात्मक विकास से संबंधित हैं जीन पियाजे। तो इनकी पुस्तक का क्या नाम है? The psychology of intelligence. Next पुस्तक है एनिमल इंटेलिजेंस। ध्यान देंगे, इस पुस्तक का नाम है एनिमल इंटेलिजेंस और इसके लेखक कौन है? तो थॉर्नडाइक हैं। थॉर्नडाइक को मैंने आप, मैंने पहले ही बताया आपको कि इन्होंने तीन मुख्य नियम, पांच गौण नियम दे और इन्होंने किस पर प्रयोग किया था, किया था? तो बिल्ली पर इन्होंने प्रयोग किया था थॉर्नडाइक ने। चलिए अगली पुस्तक देखते हैं, प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज। पुस्तक का नाम है प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज और ये पुस्तक किसकी है? तो थ्रस्टन की है। किसकी पुस्तक है? तो प्राइमरी मेंटल एबिलिटीज जो पुस्तक है वो थ्रस्टन की पुस्तक है। अगली पुस्तक जो है cross roads in the mind of man. पुस्तक का नाम है cross roads in the mind of man. ये पुस्तक है कैली की पुस्तक है। किसकी पुस्तक है? कैली की पुस्तक है। इम्पॉर्टेंट पुस्तक है। अगला चलिए देखते हैं मोटिवेशन एंड पर्सनालिटी।
पुस्तक का नाम है मोटिवेशन एंड पर्सनैलिटी, और ये पुस्तक जो लिखा गया है वो किसके द्वारा लिखा गया? तो अब्राहम मैस्लो द्वारा लिखा है, जिनको आवश्यकता एवं प्रोत्साहन सिद्धांत के लिए जाना जाता है। आवश्यकता का सिद्धांत और प्रोत्साहन का सिद्धांत किसने दिया था? तो अब्राहम मैस्लो ने दिया था। और इनकी पुस्तक का क्या नाम है? तो मोटिवेशन एंड पर्सनालिटी नाम है इनकी पुस्तक का। नेक्स्ट आते हैं बिहेवियरिज्म। बिहेवियरिज्म जो पुस्तक है वो किसकी पुस्तक है? तो जे बी वाटसन की पुस्तक है बिहेवियरिज्म। जे बी वाटसन ने इस पुस्तक को लिखा है। चलिए अगला देखते हैं द इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स। पुस्तक का नाम है द इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स, जो कि इस पुस्तक को किसने लिखा है लिखा है? तो सिगमंड फ्रायड ने लिखा है। सिगमंड फ्रायड ने पुस्तक लिखा है द इंटरप्रिटेशन ऑफ ड्रीम्स, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट जो बुक है वो टाइप्स ऑफ मैन, पुस्तक का नाम है टाइप्स ऑफ मैन, और इस पुस्तक को स्प्रेंगर ने लिखा है। किसने लिखा है? तो स्प्रेंगर ने लिखा है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चंस, ये पुस्तक। नेक्स्ट पुस्तक पे आते हैं pattern and growth of personality. पुस्तक का नाम है patterns and growth of personality, और ये पुस्तक आलपोर्ट ने लिखा है। किसने लिखा है? तो आलपोर्ट ने इस पुस्तक को लिखा है। Pattern and growth of personality जो है ये किसने लिखा है? तो आलपोर्ट ने लिखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं। प्रोसेस ऑफ एजुकेशन, पुस्तक का नाम है प्रोसेस ऑफ एजुकेशन, जो कि ब्रूनर ने लिखा है। किसने लिखा है? ब्रूनर, जेरोम ब्रूनर, ब्रूनर जिसका पूरा नाम है। प्रोसेस ऑफ एजुकेशन पुस्तक जेरोम ब्रूनर ने लिखा है। चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगली पुस्तक का नाम। तो अगली पुस्तक है द एजुकेशन ऑफ मैन. पुस्तक का नाम है द एजुकेशन ऑफ मैन, और जिस इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो फ्रॉवेल ने लिखा है। फ्रॉवेल की पुस्तक है द एजुकेशन ऑफ मैन, पुस्तक फ्रॉवेल ने लिखा है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगला जो पुस्तक है वो है the child's confession of the world. पुस्तक का नाम है the child confession of world. ये पुस्तक है जिन पियाजे की पुस्तक है और जिन पियाजे संज्ञानात्मक विकास से संबंधित हैं। जो अगली इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आया हुआ एग्जाम में क्वेश्चन है, द कंडीशंस ऑफ लर्निंग पुस्तक किसकी है? तो ये रॉबर्ट गैने की पुस्तक है। द कंडीशन ऑफ लर्निंग जो पुस्तक है ये रॉबर्ट गेने की पुस्तक है और ये क्वेश्चन आ चुका है एग्जाम में। आगे देखते हैं the psychology of the child, ये पुस्तक किसकी है? तो जिन पियाजे की पुस्तक ये भी है, the psychology of the child. ये पुस्तक किसने लिखी है? तो जिन पियाजे ने लिखी है। अगला है character and personality. Character and personality जो पुस्तक है ये पोलेंस्की ने लिखा है। किसने लिखा? पोलेंस्की ने लिखा है। इंपॉर्टेंट है ये भी।
नेक्स्ट पुस्तक है हेरिडिटी जीनियस। हेरिडिटी जीनियस किसने लिखा है? तो गाल्टन ने लिखा है और गाल्टन जो है वो सुजनन शास्त्र के जनक माने जाते हैं। गाल्टन को सुजनन शास्त्र का जनक माना जाता है और इनकी पुस्तक का नाम क्या है? Heredity genius. अगली पुस्तक है, बहुत इंपॉर्टेंट पुस्तक है, रिपब्लिक। रिपब्लिक किसकी पुस्तक है? तो ये प्लेटो की पुस्तक है। किसकी पुस्तक है? तो ये पुस्तक है प्लेटो की पुस्तक है। चलिए कुछ और देखते हैं इंपॉर्टेंट। एमिल एंड एजुकेशन पुस्तक, इस पुस्तक को किसने लिखा है? तो रूसो ने लिखा है। एमिल एंड एजुकेशन जो पुस्तक है इसको किसने लिखा है? रूसो ने लिखा है। अगली जो पुस्तक है वो है द स्कूल एंड सोसाइटी. पुस्तक का नाम है द स्कूल एंड सोसाइटी और इसकी किसके द्वारा लिखी है? तो जॉन डीवी। जॉन डीवी ने लिखा है द स्कूल एंड सोसाइटी नामक पुस्तक को। नेक्स्ट जो पुस्तक है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, संध्या विधि। संध्या विधि पुस्तक ये स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा लिखी गई पुस्तक है संध्या विधि। इसके लेखक हैं स्वामी दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट है पैथोलॉजी ऑफ ब्रेन। तो पैथोलॉजी ऑफ ब्रेन पुस्तक किसने लिखा है? तो क्रेपलिन ने लिखा है। किसने लिखा है? क्रेपलिन ने लिखा है पैथोलॉजी ऑफ ब्रेन। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट पुस्तक और उनके लेखक। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं। चलिए आगे कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ें देखते हैं, जैसे कुछ सिद्धांत और उसके प्रतिपादक। कुछ इंपॉर्टेंट जो सिद्धांत हैं और उसके प्रतिपादक, यहाँ भी क्वेश्चन आते हैं, हर साल आए हुए हैं और फिर आएंगे इस बार भी, तो बिल्कुल तैयारी बना के रखिएगा। जैसे पहला जो सिद्धांत है हमारा अनुसान अनुसंधान विधि या ह्यूरिस्टिक विधि, इसके प्रतिपादक कौन है? तो आर्मस्ट्रांग इसके प्रतिपादक हैं। अनुसंधान विधि या ह्यूरिस्टिक विधि के प्रतिपादक कौन है? तो आर्मस्ट्रांग है। अगला आता है प्रोजेक्ट विधि या प्रयोजन विधि, इसके प्रतिपादक कौन है? तो किलपैट्रिक इसके प्रतिपादक हैं। प्रोजेक्ट विधि या प्रयोजना विधि के प्रतिपादक कौन है? तो किलपैट्रिक को माना जाता है। नेक्स्ट है डाल्टन विधि। डाल्टन विधि के तो हेलेन पार्कहर्स्ट को माना जाता है डाल्टन विधि का जनक या प्रतिपादक हेलेन पार्कहर्स्ट को माना जाता है। अगला आता है भ्रमण विधि, जिसमें भ्रमण के माध्यम से चीज़ों को सिखाया जाता है और इसके प्रतिपादक कौन है? तो पेस्टोलॉजी को माना गया है भ्रमण विधि के जनक के रूप में। अगला आता है समाजमिति विधि। समाजमिति का नाम है तो आप जेरे जेएल मोरेनो को आंसर जरूर कीजिए। तो समाजमिति विधि के प्रतिपादक कौन है? तो जेएल मोरेनो है। अगली विधि है ड्रेकॉली, नाम से स्पष्ट है ड्रेकॉली विधि, तो इसके प्रतिपादक कौन है? तो ड्रेकॉली हैं। अगला है प्रश्नोत्तरी विधि। प्रश्नोत्तरी विधि में इसके प्रतिपादक किसे माना गया है? तो सुकरात को माना गया है। प्रश्नोत्तरी विधि में जो है उसके प्रतिपादक किसे माना गया? तो सुकरात को माना गया है। अगला आता है अंतर्दर्शन विधि। अंतर्दर्शन विधि के प्रतिपादक कौन है? तो विलियम वुंट। विलियम वुंट को अंतर्दर्शन विधि का प्रतिपादक माना गया है। अगला इसी के साथ आता है बहिर्दर्शन विधि, और बहिर्दर्शन विधि के प्रतिपादक कौन है? तो जे बी वाटसन को माना गया है बहिर्दर्शन विधि का प्रतिपादक।
नेक्स्ट है केस स्टडी विधि। केस स्टडी विधि के प्रतिपादक कौन है? तो टाइडमैन को माना गया है। किसको माना गया है? टाइडमैन को केस स्टडी विधि का प्रतिपादक माना गया है। अगला था प्रश्नावली विधि। प्रश्नावली विधि वुडवर्थ इसके प्रतिपादक हैं। प्रश्नावली विधि का प्रतिपादन किसने किया था या जनक कौन है? तो वुडवर्थ हैं। नेक्स्ट आता है प्रयोगात्मक विधि। प्रयोगात्मक विधि के प्रतिपादक विलियम वुंट को माना जाता है। और अगला जो आपका है वो है समस्या समाधान विधि, और समस्या समाधान विधि के जनक जॉन डीवी को माना जाता है, या कहा जाए तो इसके प्रतिपादक कौन है समस्या समाधान विधि के? तो जॉन डीवी हैं। आगमन विधि जो है वो उसके प्रतिपादक तो बेकन व पेस्टालॉजी को माना जाता है। किसको माना जाता है? बेकन व पेस्टालॉजी को माना जाता है। निगमन विधि, तो निगमन विधि जो है उसके प्रतिपादक अरस्तु को माना गया है, यानी कि निगमन विधि के जनक जो है वो अरस्तु हैं। नेक्स्ट है खेल विधि, तो इसके कार्डवेल कुक को माना गया है। खेल विधि का प्रतिपादन कार्डवेल कुक ने किया है, तो इस खेल विधि के प्रतिपादक के रूप में कार्डवेल कुक को जाना जाता है। खेल विधि के जनक कार्डवेल कुक हैं। यदि कहीं आपको कार्डवेल कुक नहीं मिलते हैं आंसर में तब तो आप क्या आंसर करेंगे? तो आप फ्रॉबेल को आंसर करेंगे। अगर कुक हैं तो आप कुक को आंसर करेंगे, और अगर कुक नहीं है तब आप आंसर किसे करेंगे? फ्रॉबेल को आंसर करेंगे। अगला जो है किंडरगार्टन विधि, तो किंडरगार्टन विधि के प्रतिपादक कौन है? तो फ्रॉबेल हैं। किंडरगार्टन विधि के प्रतिपादक किसे माना गया? तो फ्रॉबेल को माना गया। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो, आशा करते हैं आपको अच्छा लगा होगा ये वीडियो। इसमें आपको मैंने इंपॉर्टेंट पुस्तक एवं उसके लेखक के नाम बताए तथा साथ ही बिना समय व्यतीत किए आपको जो विधि थी यानी कि जो सूत्र थे उनके प्रतिपादकों के नाम भी बताए। यहाँ से क्वेश्चन एग्जाम में ज़रूर आएगा और इसको ज़रूर आप तैयार रखिएगा। आगे आने वाली वीडियो में मैं आपको बाल विकास से संबंधित और भी अन्य टॉपिकों पे क्वेश्चन बताऊंगा और जो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है उस पर डिस्कस करेंगे। धन्यवाद। आगे वीडियो के लिए इसी तरह से बने रहिए।